गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन आ रहे हैं, बस ऑप्शन चेंज कर दिए गए हैं। तो एक नज़र में बस इसको आप देख लीजिएगा और जो है इसमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम, सिर्फ आप आंसर पे फोकस करिएगा बस। और उसके बाद वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? तो भाषा के भाषा के अर्जन और विकास के लिए आपको पता होना चाहिए कि जो प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है वही आंसर आपका सही है। निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है? तो कोहलबर्ग जो है नैतिक विकास के लिए फेमस है, पता है आपको। तो जो इनका ऑप्शन होगा सामाजिक अनुबंध सिद्धांत इन्होंने दिया था, तो यही ऑप्शन सही होगा। कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्राय लड़कियों की तुलना पे लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, यह किसका उदाहरण है? जेंडर पक्षपात है, पता होना चाहिए लैंगिक विभेदता का जो है ये ऑप्शन सही जाएगा। बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है? तो जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा, ठीक है, पहला ऑप्शन जो है वो इसका सही होगा। और यही इसी तरह के क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, लेकिन जो है आपको बस देखना है, क्वेश्चन को फोकस करना है। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों के ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया है? तो वाइगोत्स्की ने दिया था, ठीक है। जिंग सा पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वाइगोत्स्की ने किस तरह संबोधित करते हुए कहा है? तो व्यक्तिगत वार्ता, ठीक है, जब व्यक्तिगत वार्ता होगी तभी जो है क्या कहते हैं इस तरह का जो आंसर जाएगा वो इसके साथ ही जाएगा, व्यक्तिगत वार्ता के साथ, ठीक है। बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो पाड़ का उदाहरण है। आपको पता ही है कि बच्चों को जो संकेत देना, आवश्यकता पड़ने पर उनकी जो है उनकी कठिनाइयों को जो है बताना, ये सब पाड़ में ही आता है। निम्नलिखित व्यवहारों में कौन सा जीन पियाजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? तो संरक्षण कथा सॉरी संरक्षण कक्षा समावेशन, ठीक है। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे की संरचना है? स्कीमा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं स्कीमा में जो पूछे गए थे इसी 28 दिसंबर को, ठीक है। आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चे की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना, ठीक है, तभी आप जो है आकलन का जो पहला उद्देश्य है वो पूरा कर पाएंगे आप। निम्नलिखित कथनों में से कौन सी बुद्धि के बारे में सही है? तो देखिए ऊपर के तीनों ऑप्शन गलत हैं, लेकिन बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का एक समूह है, ठीक है, तो ये ऑप्शन के साथ जाएगा।
रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में, समाधानों के बारे में सोचती है, तो जाहिर सी बात है सोचना आ गया, इनमें से काफ़ी समाधान मौलिक हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? तो क्रिएटिविटी यानी सृजनात्मक विचार, ठीक है, नाम से पता लग जाएगा सृजनात्मक यानी क्रिएटिविटी विचार। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार करने के लिए नई तरीके ढूंढना चाहिए, ठीक है, तो ऑप्शन चार सही है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो है तैयार नहीं करना चाहिए, कभी-कभी नहीं, सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। पठन, उसके बाद पठन वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्षण क्या होते हैं? तो जो है जो पठन का वैफल्य होता है वो धारा प्रभाव बढ़ने की अक्षमता पर निर्भर करता है, ठीक है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख किया गया कि समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो अधिकार आधारित मानवतावादी परिप्रेक्ष्य, ठीक है, इस पर आधारित था 2009 का शिक्षा अधिकार का अधिनियम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित करता है, ठीक है, और बाकी ऑप्शन गलत होंगे, बस आंसर आंसर पर आप फोकस करते चलिए एक बार। अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहजा सहजानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? प्रतिकूल प्रणाम प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों के इन सिद्धांतों को चुनौती देना चाहिए, ठीक है, तो ऑप्शन चार के साथ जाएगा। बाल केंद्रित जो कि मेन जो है पार्ट है CTET का, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना, जो कि इस बार 29 को भी आया था सीडीपी में, ठीक है। संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे से सन्निहित हैं, याद रखिएगा, स्वतंत्र नहीं है, संबंधित नहीं है, सन्निहित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही क्रम है? तो अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है, जो कि इस बार भी 28 को पूछा गया था। तो प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन उठ रहे हैं, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं तो आपके सारे ऑप्शन सही जाएंगे। विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने के क्या परिणाम हैं? तो विद्यार्थियों को क्या होगा, अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह एक प्रभावकारी तरीका होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों को अधिगम गतिविधि में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने से क्या होगा? जाहिर सी बात है, अधिगम में अगर आप बच्चे को दंड दे रहे हैं, पुरस्कार दे रहे हैं, तो बच्चे, जो बच्चा सीखना चाहेगा तो बच्चे की स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम हो जाएगी, बच्चा अच्छे से सीखेगा नहीं। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? ठीक है, तो ये इसका ऑप्शन नंबर दो सही होगा, सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन, यानी सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण एवं सतत एवं समग्र मूल्यांकन। शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं? तो अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध करा करके बच्चा जो है उनकी जटिल समस्याओं यानी अवधारणाओं को समझ सकते हैं, ठीक है। एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित कर सकती है? तो बच्चों को सहजा सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके, ठीक है। बच्चों के सहज अनुभूत, उनके जो खुद के अनुभव जो है अनुभव हैं उसके अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके, ठीक है। निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से होती है? तो ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है ना, ये बच्चे की सबसे ज़्यादा तीव्र इसमें विकास होता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विकास का सिद्धांत नहीं है? ठीक है, विकास सार्वभौमिक है तथा सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रवाहित नहीं करते, प्रभावित नहीं करती है, ठीक है। वैयक्तिक विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या हो सकता है? तो इसमें जो है अनुवांशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया। निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है? इसका आंसर मुझे आप बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कंफ्यूजन हो तो कमेंट कर दीजिएगा, और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं CTET में, ध्यान दीजिएगा, इसलिए इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। Thank you so much, all the best.